Accounting no problem में आपका स्वागत है। मैं हूं आरती। Tally Prime के इस अध्याय में आप जानेंगे जीएसटी रिपोर्ट्स के अंतर्गत G S T R one, G S T R two और G S T R three B क्या हैं और इनमें किस ऑप्शन का क्या उपयोग है। पिछले वीडियो में हमने बताया था कि परचेज और सेल्स के वाउचर बनाते समय जीएसटी कैलकुलेट नहीं होने के पीछे कौन-कौन से कारण हो सकते हैं और उनके क्या समाधान हैं। और आज हम आपको बताने वाले हैं G S T R one, G S T R two और G S T R three B reports के बारे में। Tally Prime में जब हम परचेज और सेल्स की एंट्रीज करते हैं तो इन एंट्रीज के आधार पर G S T R one, G S T R two और G S T R three B इत्यादि जीएसटी रिपोर्ट्स अपने आप तैयार होती हैं। इनमें से कुछ रिपोर्ट्स को हम रिटर्न के रूप में अनिवार्य रूप से मंथली या क्वार्टरली जीएसटी पोर्टल पर अपलोड करते हैं और कुछ रिपोर्ट जीएसटी पोर्टल पर पहले से अपलोड रिपोर्ट से क्रॉस चेक करने के काम आती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याय। जीएसटी रिपोर्ट्स को हम दो तरीकों से देख सकते हैं। यदि आप टैली में कहीं कोई काम कर रहे हैं और उसे बंद किए बगैर जीएसटी रिपोर्ट्स देखना चाहते हैं तो गो टू के लिए ऑल्टर के साथ जी प्रेस करें। अब सर्च बार में टाइप करें जीएसटी। ऐसा करते ही जीएसटी रिपोर्ट्स के अंतर्गत आने वाली सभी तरह की रिपोर्ट्स के नाम दिखाई दे रहे हैं। और यदि आप गेटवे ऑफ टैली पर हैं और जीएसटी रिपोर्ट्स देखना चाहते हैं तो उसके लिए डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स पर जाना होगा। उसके लिए डी प्रेस करेंगे। अब जीएसटी रिपोर्ट्स के लिए ओ प्रेस करेंगे। ये देखिए हमारे सामने जीएसटी रिपोर्ट्स दिखाई दे रही हैं। इसमें सबसे ऊपर हमें तीन options G S T R one, G S T R two और G S T R three B दिखाई दे रहे हैं। हम एक एक करके इन तीनों के बारे में बताएंगे। सबसे पहले है G S T R one. हम व्यापार में जितनी भी आउटवर्ड सप्लाईज जैसे sales taxable, nil rated, exempted, sales return और एक्सपोर्ट इत्यादि करते हैं, ये उनके आधार पर तैयार होने वाली टैक्स समरी है। इसे व्यापारी को अपनी टर्नओवर के हिसाब से जीएसटी पोर्टल पर मंथली या क्वार्टरली रिटर्न के रूप में सबमिट करना होता है। यदि टर्नओवर पांच करोड़ रुपए से कम है तो क्वार्टरली और यदि टर्नओवर पांच करोड़ रुपए से अधिक है तो इसे मंथली सबमिट करना होता है। हम G S T R one पर ही हैं, इसलिए एंटर प्रेस करेंगे।
ये देखिए G S T R one report open हो गई है। इसमें सबसे ऊपर हमें अपनी कंपनी का जीएसटी नंबर दिखाई देता है। इसके बाद यहाँ राइट साइड में पीरियड दिखाई दे रहा है। हम अपनी ज़रूरत के अनुसार एफ टू की प्रेस करके पीरियड चेंज कर सकते हैं। G S T R one को समझने के लिए हम इस वर्ष के प्रारंभ से लेकर अभी तक के पीरियड की रिपोर्ट ओपन कर लेते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये जो पर्टिकुलर वाला सेक्शन आप देख रहे हैं, इसमें जो पीरियड दिखाई पड़ रहा है उस अवधि में हमने जितने भी ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड किए हैं ये उनकी समरी है, जिन्हें हम एक एक करके समझते हैं। पहला ऑप्शन है टोटल वाउचर्स। हम जो भी पीरियड सेलेक्ट करते हैं उस पीरियड में हमने Tally Prime में जितने भी वाउचर बनाए हैं, जैसे रिसीट, पेमेंट, कॉन्ट्रा, परचेज और सेल्स इत्यादि, यहाँ उन सभी की कुल संख्या दिखाई देती है। हम इस पर एंटर प्रेस कर रहे हैं। ये देखिए, यहाँ सभी वाउचर्स के नाम और उनकी संख्या दिखाई दे रही है। इसके बाद है इंक्लूड इन रिटर्न। इसमें G S T R one में जो जो एंट्रीज शामिल होंगी, जैसे सेल्स, सेल्स रिटर्न इत्यादि, वो सभी दिखाई देती हैं। फिर है include in H S N oblique S A C summary. हमने आउटवर्ड सप्लाई के जितने भी ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड किए हैं उनमें वाउचर्स बनाते समय स्टॉक आइटम या सर्विस के लेजर सिलेक्ट किए होंगे। अब जिन स्टॉक आइटम्स या सर्विस के लेजर में हमने एच एस एन या एस ए सी डाला होगा, वो सभी ट्रांजैक्शंस हमें include in H S N oblique S A C summary में दिखाई देंगे। हम एंटर प्रेस कर रहे हैं। ये देखिए, इनकी समरी दिखाई दे रही है। जिन स्टॉक आइटम्स या सर्विस के लेजर में हमने एच एस एन या एस ए सी नहीं डाला है या फिर अमान्य यानी इनवैलिड एच एस एन या एस ए सी डाल दिया है, तो वो हमें incomplete information in H S N oblique S A C summary में दिखाई पड़ेंगे। हम यहीं पर एंटर प्रेस करके एच एस एन S A C डाल सकते हैं और उन्हें ठीक भी कर सकते हैं। इसके बाद है not relevant in this return. इसमें हमें वो ट्रांजैक्शंस दिखाई देंगे जो transactions G S T R one से संबंधित नहीं हैं, जैसे पेमेंट, रिसीट, कॉन्ट्रा, परचेज इत्यादि, वो इसमें दिखाई देंगे।
अगला है Uncertain Transactions. ये इस सेक्शन का सबसे महत्वपूर्ण ऑप्शन है। इसमें आउटवर्ड सप्लाईज के वो ट्रांजैक्शंस आएंगे जिनमें हमने जीएसटी से संबंधित किसी प्रकार की कोई मिस्टेक कर दी है या फिर अपर्याप्त जानकारी दी है, यानी पूरी जानकारी नहीं दी है। वाउचर में की गई इन मिस्टेक्स को या अधूरी जानकारी को हमें जीएसटी रिटर्न भरने से पहले ठीक करना जरूरी होता है। इनके बारे में हम आपको इसके बाद वाली वीडियो जो कि अनसर्टन ऑब्लिक मिसमैच ट्रांजैक्शंस के बारे में है उसमें डिटेल में समझाएंगे। अभी ऊपर इस सेक्शन में हमने देखा कि टोटल वाउचर्स कितने हैं, G S T R one में कितने शामिल हो चुके हैं, कितने में हमने एच एस एन डाल दिए हैं, कितने में नहीं डाले हैं या गलत डाल दिए हैं, कितने transactions G S T R one से संबंधित नहीं हैं और कितने ट्रांजैक्शंस में हमने मिस्टेक्स की हैं। अब ये वाला जो सेक्शन है इसे मुख्य रूप से जीएसटी डिपार्टमेंट की आवश्यकता के अनुसार रिटर्न फॉर्मेट में बनाया गया है। जो transactions G S T R one में इंक्लूड हो रहे हैं उन्हें यहाँ अलग अलग टेबल में क्लासिफाई किया गया है। इसमें सबसे पहले है B to B invoices. B to B से मतलब है बिजनेस टू बिजनेस। इसमें प्रदेश के अंदर या बाहर के रेगुलर डीलर और कंपोजिट डीलर दोनों को की गई आउटवर्ड सप्लाई यानी सभी तरह की सेल्स की रिपोर्ट्स दिखाई पड़ती हैं। हम इस पर जाकर एंटर प्रेस कर रहे हैं। देखिए, यहाँ उन सभी पार्टियों की जीएसटी रिपोर्ट दिखाई दे रही है जो जीएसटी में रजिस्टर्ड हैं। अब बात करते हैं दूसरे और तीसरे नंबर की। इसमें है B to C large invoices और B to C small invoices. इन दोनों में ही कंज्यूमर और अनरजिस्टर्ड पर्सन को की गई सेल दिखाई देती है, पर इनकी कुछ कंडीशंस हैं। यदि कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड डीलर अपने ही स्टेट का है और हम उसे एक इनवॉइस पर कितने भी रुपए का माल बेचें, जैसे दस हजार, ढाई लाख, पांच लाख या फिर उससे अधिक, इस तरह के सभी vouchers B to C small invoices में दिखाई देते हैं। और यदि कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड डीलर किसी दूसरे स्टेट का है और उसकी एक इनवॉइस में की गई सेल का अमाउंट ढाई लाख या उससे कम है, तो उस इनवॉइस की G S T report B to C small invoices में दिखाई देती है। पर यदि उसके एक इनवॉइस का अमाउंट ढाई लाख से अधिक है तो उसकी जीएसटी रिपोर्ट हमें B to C large invoices में दिखाई देगी।
अगला है क्रेडिट और डेबिट नोट्स रजिस्टर्ड। जब हम किसी रजिस्टर्ड पार्टी को कोई सेल करते हैं और उस सेल के अगेंस्ट कोई क्रेडिट नोट या डेबिट नोट बनाते हैं तो वो इसमें दिखाई देते हैं। पांचवा है credit oblique debit notes unregistered. जब हम प्रदेश के बाहर के कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड डीलर को कोई सेल करते हैं और उस सेल के अगेंस्ट कितने भी अमाउंट का क्रेडिट नोट या डेबिट नोट बनाते हैं तो उसकी रिपोर्ट हमें इसमें दिखाई देती है। यहाँ पर एक खास बात ध्यान रखें कि यदि हम अपने ही प्रदेश के किसी कंज्यूमर या अनरजिस्टर्ड डीलर को कोई सेल करते हैं और उस सेल के अगेंस्ट कितने भी अमाउंट का क्रेडिट नोट या डेबिट नोट बनाते हैं तो उसकी रिपोर्ट हमें B to C small invoices में ही दिखाई देती है। इसके बाद है एक्सपोर्ट इनवॉइसेस। यदि हम अपने देश के बाहर यानी आउट ऑफ इंडिया कोई सेल्स यानी एक्सपोर्ट करते हैं तो वो इसमें आएंगे। अगला है टैक्स लायबिलिटी एडवांसेस रिसीव्ड। जब हम किसी महीने में किसी पार्टी से एडवांस लेते हैं और सेल बाद के महीने में करते हैं तो इस तरह के एडवांस पर भी हमें जीएसटी देना होता है, जिसके लिए बुक्स में हमें अपनी टैक्स लायबिलिटी बढ़ाना होती है और इसके लिए हम एडजस्टमेंट एंट्री पास करते हैं, वो इसमें दिखाई पड़ती है। आठवां ऑप्शन है एडजस्टमेंट ऑफ एडवांस। जब हमें किसी माह में एडवांस प्राप्त होता है तो हम उस एडवांस के लिए पहले बताए अनुसार टैक्स लायबिलिटी बढ़ाने की एडजस्टमेंट एंट्री कर लेते हैं और जब बाद वाले माह में हम उस एडवांस के अगेंस्ट सेल करते हैं तो उसकी भी एडजस्टमेंट एंट्री करना होती है, जो कि इसमें दिखाई पड़ती है। नवे नंबर पर है Nil Rated Invoices. हम इस पर एंटर प्रेस कर रहे हैं। देखिए, इसका नाम तो Nil Rated Invoices है, जिससे हमें लगता है कि इसमें सिर्फ निल रेटेड सप्लाई की ही जीएसटी रिपोर्ट्स दिखाई देंगी, पर ऐसा नहीं है। यहाँ हमें निल रेटेड सप्लाई के साथ साथ Exempted और Non-GST supply की भी रिपोर्ट दिखाई देती है। इसके साथ ही यहाँ पर्टिकुलर में आप अलग अलग हेडिंग्स देख रहे हैं। आप जिस तरह की सप्लाई करते हैं वो उससे संबंधित हेडिंग में चली जाती है। जैसे कि हम किसी रजिस्टर्ड डीलर को इंटरस्टेट सप्लाई करते हैं तो वो interstate supplies to registered person में दिखाई देंगी। इसी प्रकार से अन्य हेडिंग्स हैं जिन्हें आप पढ़कर समझ सकते हैं। इनके सामने ही यहाँ Nil Rated, Exempted और Non-GST supply के लिए तीन अलग अलग कॉलम्स बने हैं। आपने जिस प्रकार की सप्लाई की है उसे लेफ्ट या राइट एरो की से उस कॉलम पर जाकर एंटर प्रेस करके देख सकते हैं। चलिए एस्केप की से वापस पीछे चलते हैं।
यहाँ एक महत्वपूर्ण बात ध्यान रखें कि जीएसटी के नियमानुसार किसी भी एक सेल्स इनवॉइस में टैक्सेबल आइटम्स के साथ में Exempted और Nil Rated का बिल ना बनाएं, यानी टैक्सेबल आइटम्स के लिए अलग इनवॉइस और Exempted और Nil Rated के लिए अलग इनवॉइस बनाएं। और यदि आप टैक्सेबल, Exempted और Nil Rated के लिए एक ही इनवॉइस बनाते हैं तो फिर उसकी रिपोर्ट हमें इनमें से किसी में, यानी B to B invoices, B to C large या B to C small में दिखाई देती है। यहाँ टोटल में दिखाई देता है कि G S T R one में कुल कितने वाउचर्स ऐड हो चुके हैं, टोटल टैक्सेबल अमाउंट कितना है, टोटल टैक्स अमाउंट कितना है और दोनों को मिलाकर टोटल इनवॉइस अमाउंट कितना है। इसके बाद अगले सेक्शन में है H S N oblique S A C summary. हमने जो सेल्स के इनवॉइसेस बनाए हैं उनमें जो स्टॉक आइटम या सर्विस के लेजर लिए हैं उनमें यदि हमने एच एस एन या एस ए सी डाला होगा तो ये समरी उसके आधार पर अपने आप बन जाती है। हम इस पर एंटर प्रेस कर रहे हैं। ये देखिए, जिन स्टॉक आइटम्स में हमने एच एस एन डाला है वे सभी इस H S N S A C summary में इंक्लूड हो गए हैं। साथ ही स्टॉक आइटम्स की सारी सेल्स डिटेल्स भी यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। इसके बाद है Document summary. हम इस पर एंटर प्रेस कर रहे हैं। ये देखिए, इसमें हमें दिखाई दे रहा है कि इस पीरियड में हमने टोटल कितने सेल्स वाउचर बनाए हैं, वे किस सीरियल नंबर से शुरू हो रहे हैं और आखिरी वाउचर किस नंबर का है, कितने वाउचर कैंसिल हुए हैं और नेट सेल्स वाउचर कितने हैं। इसी तरह से डेबिट नोट और क्रेडिट नोट की भी सारी जानकारी यहाँ दिखाई दे रही है। इसके अलावा यहाँ कुछ अन्य प्रकार के वाउचर्स की भी समरी दिखाई देती है, जैसे कि purchase from unregistered dealer, delivery note recorded for branch transfers इत्यादि। हमने अभी उन पर काम नहीं किया है, इसलिए उनके नाम यहाँ दिखाई नहीं पड़ रहे हैं। इस बारे में हम आपको एडवांस लेवल में डिटेल में बताएंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अभी आप G S T R one report का ये जो व्यू देख रहे हैं ये रिटर्न व्यू है, क्योंकि हमें G S T R one return इसी फॉर्मेट में फाइल करना होता है। इस व्यू के अलावा हम इसे यहाँ राइट साइड में दिखाई दे रहे नेचर व्यू ऑप्शन की सहायता से नेचर व्यू में भी देख सकते हैं। हम इसका शॉर्टकट एफ फाइव प्रेस कर रहे हैं।
ये देखिए, अब इसका व्यू सेल्स के नेचर के आधार पर दिखाई दे रहा है। इसमें हम आसानी से देख सकते हैं कि हमने कुल कितने रुपए की लोकल सेल्स की हैं, कुल कितने रुपए की इंटरस्टेट सेल्स की हैं और दोनों को मिलाकर टोटल आउटवर्ड सप्लाईज कितने की है। और यदि आप चाहें तो इसे यहीं डिटेल में देख सकते हैं। ये देखिए, लोकल सेल्स के अंतर्गत हमने कुल कितनी टैक्सेबल सेल्स की हैं और कितनी Exempted सेल्स की हैं, ये भी दिखाई पड़ रहा है। और इसी तरह से हमें इंटरस्टेट सेल्स की भी पूरी डिटेल्स दिखाई दे रही हैं। अब हम नेचर व्यू से वापस रिटर्न व्यू में जाने के लिए फिर से एफ फाइव की प्रेस करेंगे। ये देखिए, व्यू चेंज हो गया है। तो इस प्रकार हमने देखा कि G S T R one में किस ऑप्शन का क्या उपयोग है। चलिए अब हम एस्केप की से वापस जीएसटी रिपोर्ट्स वाली स्क्रीन पर चलते हैं और समझते हैं G S T R two के बारे में। हम व्यापार में जितनी भी इनवर्ड सप्लाई जैसे purchase taxable, nil rated, exempted, purchase return और इंपोर्ट इत्यादि करते हैं, उसके आधार पर ये G S T R two report तैयार होती है। इसे हमें आंशिक रूप से यानी पार्टली जीएसटी पोर्टल पर अपलोड करना होता है। यहाँ हम आपको बता दें कि टैली में हम परचेज की जितनी भी एंट्रीज करते हैं उनकी रिपोर्ट हमें टैली में G S T R two के नाम से प्राप्त होती है और इससे मिलती जुलती परचेज की एक रिपोर्ट हमें जीएसटी पोर्टल पर भी मिलती है, वो G S T R two A कहलाती है। अब आपके मन में एक प्रश्न आ रहा होगा कि ये G S T R two A G S T portal पर पहले से ही कैसे अपलोड रहती है। तो यहाँ हम आपको बता दें कि जब हम अपने सप्लायर से कोई परचेस करते हैं तो उनके लिए तो ये सेल्स है और वे सेल्स की summary G S T R one के माध्यम से जीएसटी पोर्टल पर अपलोड कर देते हैं। बस इसी के आधार पर पोर्टल पर हमारी G S T R two A report बन जाती है। हमें जीएसटी पोर्टल से G S T R two A download करके उसे G S T R two से रिकंसाइल करना होता है, यानी कि G S T R two से मिलाना होता है। अभी हम G S T R two को समझने के लिए उस पर जाकर एंटर प्रेस कर रहे हैं। ये देखिए, G S T R two report दिखाई दे रही है। G S T R two को समझने के लिए हम इस वर्ष के प्रारंभ से लेकर अभी तक के पीरियड की रिपोर्ट ओपन कर लेते हैं। इसमें ऊपर के पर्टिकुलर वाले सेक्शन में ये ऑप्शंस वैसे ही काम करते हैं जैसे कि हमने G S T R one में समझा था, तो इन्हें छोड़ करके हम बाकी के ऑप्शंस समझ लेते हैं। एक है इनवॉइसेज रेडी फॉर रिटर्न्स। हमने परचेस के जितने भी Transactions रिकॉर्ड किए हैं सभी इसमें दिखाई देते हैं। ये देखिए, ये इस तरह से दिखाई देते हैं।
अगला ऑप्शन है invoices with mismatch in information. इसमें परचेज और परचेज रिटर्न के ऐसे Transactions दिखाई देते हैं जिनमें हमने जीएसटी से संबंधित कोई गलती कर दी है या फिर जीएसटी से संबंधित अधूरी जानकारी दी है या गलत जानकारी दी है। हम कौन कौन सी मिस्टेक कर सकते हैं और उन्हें कैसे सॉल्व करते हैं, इसके बारे में हम आपको इसके बाद वाली video uncertain oblique mismatch transactions में डिटेल में बताएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और इस वाले सेक्शन के हेडिंग को पहले समझ लेते हैं। To be reconciled with the G S T portal. इसका मतलब है कि जीएसटी पोर्टल पर दी गई जानकारी से यानी G S T R two A से हमें इस डिटेल को चेक करना होगा और अगर कहीं कोई गलती मिलती है तो हमें उसे पोर्टल पर ठीक करना होता है। इसके अंतर्गत हमें दो टेबल्स दिखाई दे रही हैं। पहली है B to B invoices. B to B का मतलब है बिजनेस टू बिजनेस। इसमें रेगुलर डीलर से की गई टैक्सेबल परचेज की जीएसटी रिपोर्ट दिखाई देती है। अगला है credit oblique debit notes regular. हम रेगुलर डीलर से की गई परचेसेस के अगेंस्ट जो क्रेडिट नोट और डेबिट नोट्स बनाते हैं उनकी जीएसटी रिपोर्ट्स इसमें दिखाई देती हैं। इसके बाद एक हेडिंग है to be uploaded on the G S T portal, यानी कि इस हेडिंग के अंतर्गत दी गई सभी जानकारी हमें स्वयं जीएसटी पोर्टल पर अपलोड करनी होगी। दरअसल इस हेडिंग के अंतर्गत ऐसी जानकारियां होती हैं जो जीएसटी पोर्टल पर पहले से अपलोड नहीं होती हैं, वो हमें देना होती हैं, यानी हमको अपलोड करना पड़ती हैं। इसमें पहला है B to B U R invoices. हम अनरजिस्टर्ड डीलर से जितनी भी परचेस करते हैं उनके Transactions इसमें आएंगे। फिर है इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज। यदि हम अपने देश के बाहर से कोई सर्विस इंपोर्ट करते हैं या फिर सेज यानी स्पेशल इकोनॉमिक जोन से कोई सर्विस परचेस करते हैं तो उनके Transactions इसमें दिखाई देंगे। इसके बाद है इंपोर्ट ऑफ गुड्स। यदि हम अपने देश के बाहर से गुड्स इंपोर्ट करते हैं या फिर सेज यानी स्पेशल इकोनॉमिक जोन से गुड्स परचेज करते हैं तो उनके Transactions इसमें दिखाई देते हैं। इसके बाद है credit and debit note unregistered. यदि हम अनरजिस्टर्ड डीलर से कोई परचेसेस करते हैं और उसके अगेंस्ट कोई क्रेडिट नोट और डेबिट नोट बनाते हैं तो उसकी जीएसटी रिपोर्ट हमें इसमें दिखाई देगी। इसके बाद है Nil Rated Invoices. इसे समझने के लिए पहले हम ऑल्टर और एफ फाइव कीज को प्रेस करके इस रिपोर्ट का डिटेल्ड व्यू देख लेते हैं।
देखिए, अब हमें Nil Rated Invoices के अंदर चार ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं: कंपोजिशन, एग्जेम्प्ट, Nil Rated और Non-GST. कंपोजिशन में हमें कंपोजिशन डीलर से की गई परचेस की जीएसटी रिपोर्ट दिखाई देती है और यदि हम किसी रेगुलर डीलर से एग्जेम्प्ट, Nil Rated और Non-GST गुड्स परचेस करते हैं, उनकी जीएसटी रिपोर्ट हमें यहाँ दिखाई देती है। ध्यान रखें, यदि हम किसी रेगुलर डीलर से एक परचेस बिल में टैक्सेबल आइटम्स के साथ ही Exempted और Nil Rated आइटम्स भी परचेस करते हैं तो उनकी रिपोर्ट यहाँ न दिखाई पड़ते हुए ऊपर यहाँ बी टू बी में दिखाई पड़ती है। अगला है एडवांस पेड। जब हम किसी महीने में किसी सप्लायर को एडवांस देते हैं और परचेज उसके बाद के महीने में करते हैं, तो इस तरह हमने अपने सप्लायर को जो एडवांस दिया होता है, हम उस एडवांस अमाउंट की जो इनपुट टैक्स क्रेडिट का अमाउंट है उसको रेज करने की एडजस्टमेंट एंट्री कर देते हैं, वो हमें यहाँ पर दिखाई पड़ती है। फिर है एडजस्टमेंट ऑफ एडवांस। जब हम किसी माह में किसी सप्लायर को एडवांस देते हैं तो उस एडवांस का इनपुट टैक्स क्रेडिट का जो अमाउंट है उसको रेज करने की एडजस्टमेंट एंट्री पहले बताए अनुसार कर लेते हैं और जब बाद वाले माह में हम उस एडवांस के अगेंस्ट परचेस करते हैं तो उसके टैक्स की भी एडजस्टमेंट एंट्री करना होती है, जो कि इसमें दिखाई पड़ती है। अब यहाँ टोटल इनवर्ड सप्लाईज के सामने हमें इस पूरे पीरियड का टोटल टैक्सेबल अमाउंट दिखाई दे रहा है, उस पर कितना टैक्स बन रहा है और उसी के आधार पर टोटल I T C कितना अवेलेबल है ये दिखाई पड़ रहा है। इन तीनों के बारे में हम आपको एडवांस लेवल की वीडियोस में बताएंगे। आइए अब हम बात करते हैं G S T R three B के बारे में। हम इस पर जाकर के एंटर प्रेस कर रहे हैं। इस रिपोर्ट के लिए जो भी पीरियड सिलेक्ट किया गया होगा उस अवधि में परचेज और सेल्स की जितनी भी एंट्रीज होंगी G S T R three B उसकी समरी है। ये रिपोर्ट परचेज और सेल्स के आधार पर ऑटोमेटिकली तैयार होती है। ये देखिए, G S T R three B हमें रिटर्न व्यू में दिखाई दे रही है। G S T R three B के इस व्यू के बारे में हम आपको एडवांस लेवल में समझाएंगे। अभी हम एफ फाइव की प्रेस करके इसके नेचर व्यू के बारे में समझ लेते हैं। ये देखिए, G S T R three B nature view में ओपन हो गई है।
ये देखिए, यहाँ पर आउटवर्ड सप्लाईज लिखा हुआ है। हम जितनी भी आउटवर्ड सप्लाईज करते हैं यहाँ उसकी जानकारी दिखाई देती है। इसमें हम देख सकते हैं कि हमने कुल कितने रुपए की लोकल सेल्स की है, कुल कितने रुपए की इंटरस्टेट सेल्स की है और दोनों को मिलाकर टोटल आउटवर्ड सप्लाईज कितने की है। आप चाहें तो इसे यहाँ और भी डिटेल में देख सकते हैं। ये देखिए, लोकल सेल्स में हमने कितनी टैक्सेबल सेल्स की हैं और कितनी Exempted सेल्स की हैं वो भी दिखाई पड़ रही हैं। और इसी तरह से हम इंटरस्टेट सेल्स की भी पूरी डिटेल्स देख सकते हैं। ये देखिए, यहाँ हमारे ऊपर टोटल लायबिलिटी कितनी बन रही है ये भी दिखाई पड़ रहा है। अब हम नीचे की तरफ चलते हैं। ये देखिए, जिस तरह से हमने आउटवर्ड सप्लाईज वाले सेक्शन में सेल्स से संबंधित जानकारी प्राप्त की थी, ठीक उसी तरह यहाँ इनवर्ड सप्लाईज में हमें परचेस से संबंधित सभी जानकारी मिल जाती है। ये देखिए, यहाँ पर टोटल I T C कितना है ये भी दिखाई पड़ रहा है। यहाँ हम आपको बता दें कि जो भी रेगुलर डीलर है उसे G S T R three B return भरना जरूरी होता है। टर्नओवर यदि पांच करोड़ से ज्यादा है तो मंथली रिटर्न फाइल करनी होती है और पांच करोड़ से कम है तो क्वार्टरली भी फाइल कर सकते हैं और मंथली भी। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने बताया जीएसटी रिपोर्ट्स के बारे में। इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे अनसर्टन और मिसमैच Transactions के बारे में। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।